भारत के खिलाफ 26 दिसंबर से शुरू हो रहे बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच के लिए australia टीम एक बेहद खास खिलाड़ी को टीम में जगह दे रही है। इस मैच के लिए australia ने archi स्टेलर नामक एक 6 साल के बच्चे को अपनी टीम में शामिल किया है। आपको बता दें कि 6 वर्षीय archi स्टेलर को ऑस्ट्रेलियाई टीम में शामिल होने की सूचना खुद कोच जस्टिन langer ने एक वीडियो के जरिए दी। स्पिन गेंदबाजी करने वाले archi ने 6 दिसंबर से भारत के खिलाफ शुरू होने वाले टेस्ट सीरीज से पहले मंगलवार को australia टीम से मुलाकात की और उनके साथ नेट प्रैक्टिस भी करते हुए नजर आए। कोच langer ने archi को फोन करके खुद बताया था कि वो तीसरे टेस्ट के लिए australia टीम का हिस्सा होंगे। जब langer ने उनसे पूछा कि वो बैटिंग करते हैं या बॉलिंग, तो archi ने कहा कि वो लेग स्पिनर है। archi ने कोच से ये भी कहा कि विराट कोहली को आउट करेंगे। एडिलेड टेस्ट से पहले archi ने ऑस्ट्रेलियाई टीम के साथ प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लिया और अपने देश की जर्सी में नजर आए। क्रिकेट australia ने archi की ऑस्ट्रेलियाई टीम के साथ भी तस्वीर शेयर की है। इस छोटे से बच्चे को australia टीम द्वारा सम्मान दिए जाने की वजह मामरिक है। दरअसल आपको बता दें कि archi एडिलेड में रहने वाला एक क्रिकेट प्रेमी ऑस्ट्रेलियाई बच्चा महज है, जो 3 महीने की उम्र से ही दिल की बीमारी से जूझ रहा है। महज 6 साल की उम्र में ही उनकी अब तक 13 सर्जरी हो चुकी हैं और इनमें से एक ओपन हार्ट सर्जरी तो तब हुई थी जब वो महज 3 साल के थे। archi अनियमित दिल की धड़कन की समस्या से पीड़ित हैं और उनके दिल की स्थिति ऐसी ही है कि उन्हें हमेशा किसी के निगरानी में रहने की ज़रूरत है, नहीं तो ये उनके लिए जानलेवा साबित हो सकता है। बहरहाल ये छोटा सा खिलाड़ी हमें भारत के खिलाफ शायद टीम में दिख सकता है और ऐसे में ये देखना दिलचस्प रहेगा कि archi टीम में रह के क्या करते हैं। next9sports desk से गौरव की रिपोर्ट।